थर्ड वाले में भाई, थर्ड वाले में क्या बोल रखा है, तो इसमें बोला कि ये है कि जी है वो तो है कितना सेवन एट है उसके अंदर एलिमेंट, और एच के अंदर कितना है भाई फाइव फोर टू है। तो ये देखिए finding the G cross X and H cross G, ये हमें फाइंड आउट करना है। तो यहाँ से देखिएगा कि पहले तो जो गिवन है वो लिख लो। तो यहाँ से जी इक्वल टू कितना है कि सेवन एट है, और यहाँ से एच कितना है भाई फाइव और टू है, ठीक है। यहाँ पे तो आपको क्या निकालना है, आपको निकालना है भाई फाइंड क्या करना है, एक तो निकालना है जी क्रॉस एच और एक निकालना है एच क्रॉस जी, ठीक है। ये अब देखिए वही तीर मारने का काम हमें करना है बस, और क्या करेंगे भाई, जी क्रॉस है तो देखिएगा कि जी क्रॉस एच, अब जी क्रॉस एच है तो देखिएगा कि क्या है भाई, जी है वो कितना है सेवन और एट है, इसके बीच में क्रॉस लगा दो तो फाइव फोर और टू, ठीक है। यहाँ पे क्लियर है। अब क्या होगा भाई, सेवन का देखिए सेवन कहाँ तीर मारेगा, फाइव को तीर मारेगा, फोर को मारेगा और इसको मारेगा टू को। तो यहाँ से जो जी क्रॉस एच आएगा वो आपके लिए देखिएगा कि क्या आएगा भाई सेवन और सेवन का फाइव के साथ तीर, और यहाँ से सेवन का फोर के साथ तीर और सेवन का टू के साथ तीर, इसी में एट का फाइव के साथ एरो और यहाँ पे एट का फोर के साथ, एट का टू के साथ, ये आएंगे भाई, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है आई होप आपको। तो अब क्या करते हैं यहाँ पे, अब अपना क्या होगा फिर दूसरा जो काम है वो क्या है, यहाँ पे G H cross G find out करने का है, है ना। अब जो यहाँ पे अपना जो सेकंड काम है वो क्या है भाई, H cross G find out करना है, तो वो कर लेंगे भाई, क्या ही करेंगे और। तो यहाँ से पहला तो ये हो ही चुका, अब अपने को क्या निकालना है भाई, H cross G. H cross G में भाई आपको पता है कि एच तो कितना है फाइव फोर टू है, और यहाँ से देखने पे देखिएगा कि क्रॉस कराना है किसके साथ, सेवन और एट के साथ। तो यहाँ से देखिएगा कि क्या आएगा, यहाँ से देखो फाइव किसको किसको तीर मारेगा, फाइव मारेगा सेवन को और फाइव मारेगा एट को, ठीक है। और यहाँ पे फोर किसको मारेगा, सेवन को, और फोर एरो किसको देगा, एट को, ठीक है। ये एरो मारना सीख लो बस आप तो, बस ओनली Cartesian Product खत्म है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए टू का सेवन के साथ एरो, टू का एट के साथ एरो, ये तो यहाँ से क्या आएगा भाई, एच क्रॉस जी, ठीक है। तो ये एच क्रॉस जी होता है यहाँ पे, और क्या है तो तो यहाँ पे देखिएगा कि भाई एच क्रॉस जी क्या आपका, एच क्रॉस जी यहाँ पे आएगा five seven five eight four seven और फोर एट है, और यहाँ पे टू सेवन है और टू एट है ये, ठीक है। तो ये आपके क्या होंगे, दोनों आंसर्स होंगे।